So hello guys welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे iPhone 13 सीरीज़ में आपको कुछ इस टाइप का एरर शो होता है जिसमें लिखा रहता है FaceTime and iMessages का एरर आपको शो करता है। तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो जब भी आपको अगर इस टाइप की प्रॉब्लम आती है तो डायरेक्ट अगर आपको यह एरर को हटाना है तो आपको ब्लू कलर का जो ओके का बटन रहता है आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका ये जो एरर रहेगा वो हट जाएगा, ठीक है। या फिर आप सेटिंग्स में जाइएगा अपने iPhone 13 सीरीज़ के, देन आप जनरल पे क्लिक करें, स्क्रॉल करें, देन आप ट्रांसफ़र और रीसेट आईफोन पे क्लिक करें, रीसेट पे क्लिक करें और सिंपल आपको अपने iPhone 13 की जो ऑल सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करना है। ओके, ऑल सेटिंग्स को रीसेट करने से आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आपको निश्चिंत रहना है। तो सिंपल आपको इन मेथड का यूज़ करना है, देन डेफिनेटली आपका यह एरर हट जाएगा। Okay, so topic is cover, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.